हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में आपको कुछ खास छह पॉइंट ऐसे बताने वाला हूं जिससे कि आप भी अपने छत पर या फिर आप अपने बगीचे में कहीं पे भी जहां भी आप ककड़ी वगैरह या फिर खीरे उगाएं तो आप देखिएगा इस तरह से आप भी ग्रो ले सकते ग्रो कर सकते हैं उनके लिए। ये देखिएगा आप कितने, मतलब कि ये कम से कम नहीं तो डेढ़ फीट से ज़्यादा का है, आप देख सकते हैं। ये देखिएगा आप डेढ़ फीट से ज़्यादा का है, जो कि मैंने अपनी ही छत पर इस पर gardening करता हूँ मैं अपनी छत पर, तो उसको किस तरह से मैंने उगाया है। तो छः पॉइंट आपके लिए बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अगर आप स्किप करेंगे तो आप इसके जो भी मैं पॉइंट आपको बताने वाला हूँ वो पूरी तरह से स्किप हो जाएंगे, आप उनको समझ नहीं पाएंगे, चाहे तो आप नए हैं या फिर पुराने, या फिर आप मतलब कि gardening तो करते हैं लेकिन आप उन्हें सफलतापूर्वक कर नहीं पाते हैं, ठीक है। मतलब कोई ना कोई आपसे मिस्टेक हो जाती है जिसके कारण से आपका मनोबल टूट जाता है और आप फिर दोबारा उसे करना पसंद नहीं करते हैं। तो आज की वीडियो में आपको छह पॉइंट बताने वाला हूं, तो ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल स्किप ना करें, क्योंकि जो खास पॉइंट है वो आपको वीडियो के बीच में ही मिलेंगे, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। पॉइंट नंबर वन, सबसे पहली और सबसे महत्वपूर्ण बात, अपनी ककड़ी के पौधे के लिए धूप वाली जगह चुनें, क्योंकि ककड़ी का जो पौधा होता है या फिर कोई भी फलदार वाला पौधा होता है, मतलब कि जो बेल वाला पौधा होता है, वह धूप में ही ज़्यादा से ज़्यादा पनपता है। इसलिए आप ये सुनिश्चित करें कि आप अपने ककड़ी के पौधे को कम से कम दिन में छः से आठ घंटे की पर्याप्त धूप दे सकें। अगर आपका पौधा इस लोकेशन पर नहीं है तो प्लीज़ उसकी लोकेशन चेंज करिएगा, क्योंकि अगर आप उसको पर्याप्त धूप नहीं देंगे जितनी उसे चाहिए तो आपका पौधा कभी पनप नहीं सकता है। पॉइंट नंबर टू, जब भी आप अपने ककड़ी के पौधे के लिए आप मिट्टी वगैरह जो भी आपने तैयार कराया या करने वाले हैं, तो आप ये सुनिश्चित करें कि जो भी आप उसके लिए मिट्टी बनाएं वो और ठोस ना हो। उसके अंदर आप कोकोपीट मिलाइएगा, फिफ्टी परसेंट आप कोकोपीट मिलाइएगा, थर्टी परसेंट आप उसमें खाद डालिएगा और बाकी के जो कुछ परसेंटेज आप उसमें नीम खली जो भी आप उसमें खाद देना चाहते हो, गोबर खाद वगैरह, वो सब कुछ आप उसमें मिलाइए। अगर आपने जो मिट्टी अगर आपने इसको ठोस बना दी तो ठोस में क्या होगा, जितना ही हमारा जो आप पौधा देख सकते हैं जो ऊपर जाता है ना, उतनी ही उसकी जड़ें जो होती है वो मिट्टी के अंदर फैलती है। अगर आपकी मिट्टी ठोस होगी तो उसकी जड़ें फैल नहीं पाएंगी, जिससे कि आपका पौधा ग्रो नहीं करेगा। क्योंकि जो बेल वाली पौधे होते हैं उसकी जड़ों का फैलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि उन्हीं जड़ों से ही वो सारे विटामिन वगैरह लेते हैं और उनका ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करना आपके पौधे पर मतलब कि आपकी मिट्टी पर निर्भर करता है। इसलिए मिट्टी को हमेशा हल्का बनाइएगा। तो बात करते हैं अब हम पॉइंट नंबर थ्री की। तो देखिए पॉइंट नंबर थ्री ये कुछ खास पॉइंट है जो कि आपको शुरुआत में ही आपको याद रखना है। तो जब भी आप अपने पौधे को मतलब कि आप ककड़ी का पौधा या कोई पौधा आप लगा रहे हैं तो आपको ये देखना होगा कि जो उसके आसपास का जो वातावरण है वो पूरी तरह से खाली होना चाहिए, क्योंकि जो भी ककड़ी के पौधे होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा जगह घेरते हैं और इन्हें वायुदार वाली जगह ज़्यादा पसंद होती है, क्योंकि इन्हें जितना ज़्यादा स्पेस मिलेगा उतना ज़्यादा ये ग्रो करेंगे और अच्छे से उनको मतलब कि जो पौधे होते हैं इनमें, ये पौधे वगैरह फल हैं, उनमें अच्छे से इनको वायु वगैरह मिल सकेगी, मतलब कि जो भी हमारा नेचुरल जो प्रकृति वातावरण होता है वो सब कुछ इनको मिलता रहेगा, जिससे कि इन्हें ग्रो होने में आसानी मिलेगी। तो उनके लिए आसपास की जगह को पूरा आप ओपन रखें, खुला रखें, ठीक है। बात करता हूँ पॉइंट नंबर चार की। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं आपको कुछ खास पॉइंट बताने वाला हूँ जो कि लोग अक्सर उन्हें छोटा समझ के आप गलतियाँ कर देते हैं। तो जैसे कि आप पॉइंट नंबर चार के बारे में बताता हूँ, तो देखिए जब भी आप अपना पौधा लगाएं तो उसकी ग्रोथ जो निर्भर करती है ना, वो ज़्यादातर उसकी निर्भर करती है कि आपने उसके सपोर्ट में क्या लगाया हुआ है। क्योंकि ये जो पौधा होता है आप उसको नीचे खुले में नहीं कर सकते, खुला कर रखेंगे, नीचे ही रखेंगे, उसे फैलने देंगे तो वो ग्रो नहीं कर पाएगा। इसलिए आपको उसके सपोर्ट के लिए या तो आपको रस्सियाँ लगानी पड़ेंगी, ठीक है, क्योंकि रस्सी की मदद से वो और तेज़ी से ग्रो करते हैं। उनको एक थोड़ा सा सहारा चाहिए होता है, प्रोत्साहन चाहिए होता है, जिससे कि वो ग्रो करने लग जाते हैं। ठीक वैसे ही मैंने इसमें रस्सियाँ लगाई हैं और आप देख सकते हैं मैंने जालीदार ये लगाया हुआ है सपोर्ट के लिए। तो आप इस तरह का एक सिस्टम मेंटेन कर सकते हैं और इस सिस्टम मेंटेन से आप देखेंगे कि आपका पौधा बहुत तेज़ी से ग्रो करने लगा। ये देख सकते हैं आप कितनी तेज़ी से पूरी जाली में सब जगह से ये अच्छे से फैलने लग जाते हैं। तो आपको इस तरह से जाली लगानी या फिर आपको ये रस्सी की मदद से आपको इन्हें ऊपर की तरफ इन्हें ग्रो करने देना चाहिए, ठीक है। तो ये अक्सर लोग इन्हें हल्के में ले लेते हैं, लेकिन ये इनके एक खास पॉइंट होते हैं, तो इसको ध्यान में रखें। तो अब बात करते हैं पॉइंट नंबर पाँच की, ठीक है। पॉइंट नंबर पाँच ही बहुत ज़्यादा खास पॉइंट है, ठीक है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मेरी ककड़ी इतनी अच्छे से मतलब ग्रो कर रही है, ये देख सकते हैं आप, है ना, काफ़ी ग्रो कर रहा है। तो इसके लिए खास खास वजह होती है इसके खान पीन का हमें पूरी तरह से ख्याल रखना, ठीक है। तो खान पीन में जैसे कि हम देख सकते हैं कि हर पंद्रह दिन में आपको इसमें गोबर खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट देनी होगी, ठीक है। साथ ही साथ इसमें आप केले के केले का जो हम fertilizer बनाते हैं, ठीक है, उसकी वीडियो मैं आपको दे दूंगा लिंक में, तो वो भी हमें इसको देना होता है। और आपको ये भी देखना होगा कि मतलब कि आपके पौधे जो भी आपने लगाए हुआ आपको इस, कौन सी विटामिन कौन सी खाद इसको ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, तो आपको वो चीज़ आपको देनी पड़ेगी। तो ये सब की तो वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए मैंने आपको अलग से वीडियो बना दूंगा, तो आप चैनल पर जाके उसको देख सकते हैं। तो खाने पीने का आपको पूरा ध्यान रखना हो। तो बात करते हैं हम पॉइंट नंबर छः की, ठीक है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि बारिश का मौसम बना हुआ है, तो ये हमारे जितना आ, हमारे पौधे के लिए महत्वपूर्ण होता है, मतलब कि खास होता है, उतना ही ज़्यादा नुकसानदेह होता है, ठीक है। खास इसलिए होता है क्योंकि हमारे पौधे के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इसको नमी चाहिए होती है होती है और ये अच्छे जितना ज़्यादा इसको पानी मिलता है उतना ही ज़्यादा ये तेज़ी से ग्रो करता है, ठीक है। तो बारिश के पानी में काफ़ी सारे विटामिन मिनरल होते हैं, वो इन पौधों को मिल जाते हैं, जिससे कि तेज़ी से ग्रो करते हैं। और नुकसान इसलिए होता है क्योंकि ज़्यादा पानी भरने से इसकी मिट्टी में पानी भर जाता है ज़्यादा, तो उससे मतलब ज़्यादा नमी होने से या ज़्यादा पानी भरने से पौधे के अंदर जो होता है मिट्टी के अंदर कीड़े वगैरह लगने के ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसके लिए आपको ये करना होगा कि हर पंद्रह दिन के अंतराल में आपको नीम का पेस्ट यानी कि जो नीम का ऑयल आता है या फिर ऊपर से जो दवाई छिड़कने के लिए आती है वो आप इसमें देते रहिए, जिससे कि आपका पौधा हमेशा सुरक्षित रहे और अच्छा खासा बना रहे। तो तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ जो भी मैंने आपको जानकारी दी है उससे आप आप उसे अमल में लाएंगे, मतलब कि आप करके देखेंगे, जिससे कि आपका पौधा अच्छी तरह से ग्रो करेगा, जैसे कि मेरे पौधे भी काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। तो इस तरह की तमाम वीडियो आपको देखने के लिए मिल चुकेगी, मेरे चैनल पर मिलती रहेगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि मेरा भी प्रोत्साहन बढ़ता रहेगा और मैं आपके लिए नई नई वीडियो लाता रहूँगा, नई नई टिप्स वगैरह आपको gardening की देता रहूँगा। तो फटाफट से मिलिए मेरे चैनल पर, तब तक मिलते हैं आपको, धन्यवाद। शेयर कीजिए सभी में।